आप मार्केट से डेढ़ सौ रुपये किलो, दो सौ रुपये किलो, पाँच सौ रुपये किलो वाले पैकेट खरीद रहे हैं, उससे अच्छा है कि दस रुपये का गन्ने का जूस पी लें या आप गन्ना का सेवन कर लें। आपकी स्वास्थ्य के लिए देसी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ और ये चीज़ आपके स्वास्थ्य को बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन करेगा, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होंगे। आज जो मैं आपको बताने वाला हूं, इससे आपका लिवर डिटॉक्स होता है, इससे आपका यूरिनरी सिस्टम डिटॉक्स होता है, इससे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम का इम्प्रूवमेंट होता है, आपका भूख बढ़ता है, आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम हेल्थ जो है बहुत अच्छी हो जाती है। ये आपके शरीर में कमजोरी नहीं होने देता है, ये आपके शरीर के अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स की भरपूर मात्रा भेजता है, जिससे आपकी एजिंग प्रोसेस, बुढ़ापे की तरफ जो आप जा रहे हैं, इस एज को धीमा कर देता है। सो हेलो एवरीवन, नमस्कार, मैं हूं doctor Lokendra, B H M S from Gwalior, Madhya Pradesh. आप सभी का फिर से स्वागत है एक नए फ्रेश वीडियो। आज हम साइंटिफिकली समझेंगे किस तरीके से आप गन्ने का यूज करके कई सारी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। आमतौर पर आपने कई सारी बीमारियां, छोटी-छोटी बीमारियां जिन्हें आप समझ नहीं पाते हैं, लेकिन जब हम इन्हें समझ नहीं पाते हैं तो ये बड़ा होकर के बहुत बड़ा रूप ले लेती है। धीरे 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 बढ़ती रहती है, धीरे धीरे बढ़ती रहती है, तब भी हम ध्यान नहीं देते। लेकिन जब ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है प्रॉब्लम, तब ये बहुत बड़ी समस्या का एक रूप ले लेती है और आपके कई सालों की जमा पूंजी को एक झटके में आपको ख़त्म करवा देती है। तो आज इस वीडियो में आप सभी के साथ में मैं गन्ने के बारे में बताऊंगा और गन्ना जिसे हम इंग्लिश में Sugarcane कहते हैं, ganne ka juice के बारे में आपने बहुत सुना होगा। ganne ka juice बहुत बेनिफिट होता है। क्या गन्ने के बारे में आपने कभी सुना है? गन्ना हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। आखिर कैसे फायदेमंद होता है? आखिर गन्ने का यूज क्या है? गन्ना हमें क्यों खाना चाहिए? और अगर हम गन्ने का सेवन करते हैं तो कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं, इवन कैंसर तक के सेल्स जो हैं धीरे-धीरे शरीर के अंदर अगर कोई बन रहा है तो वो कम हो जाते हैं, कैंसर का रिस्क कम हो जाता है। तो यहाँ पर गन्ने को यानी कि Sugarcane का बहुत अच्छा यूज इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ। गन्ना जिसे इंग्लिश में Sugarcane कहा जाता है, इसके क्या बेनिफिट? ये आपके लिवर को डिटॉक्स करता है, यानी कि अगर आपके लिवर में कोई इन्फेक्शन है, आपके लिवर में कोई परेशानी है, आपका लिवर बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाता है, काम नहीं कर पाता है, ऐसी स्थिति में आपके लिवर को ये ठीक करता है।
दोस्तों साथ ही साथ ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है, यानी कि अगर आप खाना खा रहे हैं, खाना खाने के बाद आपका प्रॉपर डाइजेशन नहीं हो रहा, पेट साफ नहीं होता है, सुबह लेटरिन जाते समय आपको कोई समस्या होती है, सही से नहीं होती है लेटरिन, ऐसी स्थिति में भी आपको बहुत अच्छा स्टूल पास हो, पास आउट होगा, आपकी स्टूल आसानी से निकल जाएगी और आपको डाइजेस्टिव सिस्टम में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। इसके साथ में दोस्तों इसके अंदर फैट बिल्कुल भी नहीं होती है, फैट बिल्कुल भी नहीं है। इसके अंदर 180 कैलोरीज देखने को मिलती है 250 ग्राम गन्ने के अंदर। अगर आसान शब्दों में इसे हम समझना चाहें तो 250 ग्राम गन्ने के जूस में आपको 180 कैलोरीज देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत अच्छी क्वांटिटी और बहुत कम मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। तो ये बहुत ही अच्छा विकल्प है हमारे शरीर के लिए। साथ ही साथ आपने हज़ारों रुपए के आपने मार्केट में मिलने वाले कई सारे पाउडर्स पिए होंगे जिसमें कि एनर्जी बूस्टर हैं, आपने कई तरह तरह के ऐसे ब्रांड्स लिए होंगे, अच्छे अच्छे कंपनियों के ब्रांड्स लिए होंगे जिसमें आपको बताया जाता है ये इसे पीने से आपके शरीर के अंदर तुरंत एनर्जी आ जाती है। अगर इसी तरीके से आप गन्ने का रस पी लें या गन्ने को खा लें तो आपके शरीर के अंदर तुरंत इंस्टेंट एनर्जी बढ़ती है और उससे आपकी weakness, थकान, कमजोरी, कई सारी प्रॉब्लम्स आसानी से ठीक हो जाती हैं। तो आपके शरीर के अंदर इंस्टेंट एनर्जी को प्रोवाइड कराता है। और दोस्तों जिन लोगों को यूरिनरी से संबंध, कई मरीज ऐसे देखे होंगे, आप में से भी कई ऐसे पेशेंट्स होंगे जिनको यूरिनरी से संबंधित पेशाब का जो इन्फेक्शन है वो रहता है। ऐसी स्थिति में आप गन्ने का सेवन कर सकते हैं, ganne ka juice पी सकते हैं, उससे आपकी पेशाब जो है बढ़ जाती है। जब पेशाब बढ़ेगा तो आपके पेशाब का जो इन्फेक्शन है वो भी धीरे-धीरे कम हो जाता है। और आपने देखा होगा पीलिया के मरीज़, जितने भी पीलिया के मरीज़ होते हैं दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। आप उनको जूस दें, गन्ने का सेवन कराएं, बहुत जल्दी पीलिया में आसानी से उस मरीज़ को आराम मिल जाता है और जल्दी ठीक हो जाता है। इसके साथ में दोस्तों इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होता है। एंटीऑक्सीडेंट्स दोस्तों जैसे फ्लेविनॉइड है, और ये क्या करता है, आपकी जो बुढ़ापे की तरफ आप जो जा रहे हैं तेज़ी से उसे धीमा कर देता है। आपकी स्किन यंग रहती है, चमकदार रहती है, ग्लो रहता है, बहुत अच्छा बेनिफिट है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट 40 ग्राम होता है 250 ग्राम में, जो आप सभी के लिए कोई ज़्यादा बड़े मायने नहीं रखता है। लेकिन दोस्तों इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में मिनरल्स पाए जाते हैं। पोटेशियम है, इसके साथ में मैग्नीशियम है, इसके साथ में आयरन है, फास्फोरस है, जो आपके टीथ के लिए, हड्डी के लिए बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनाता है, बहुत आसानी से मजबूत बनाता है। सालों तक आपकी हड्डियाँ अच्छी रहेंगी, आपके टीथ मजबूत हो जाएंगे, आपके जो हड्डियों से संबंधित जो बीमारियां होती हैं या दांतों से संबंधित जो बीमारियां होती हैं वो कम होंगी, इवन आप बचे रहेंगे।
तो ये बहुत ही अच्छा विकल्प है। आप मार्केट से डेढ़ सौ रुपये किलो, दो सौ रुपये किलो, पाँच सौ रुपये किलो वाले पैकेट खरीद रहे हैं, उससे अच्छा है कि दस रुपये का गन्ने का जूस पी लें या आप गन्ना का सेवन कर लें। आपकी स्वास्थ्य के लिए देसी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ और ये चीज़ आपके स्वास्थ्य को बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन करेगा। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होंगे और आसानी से आप अपने स्वास्थ्य को मेंटेन कर सकते हैं, स्वस्थ रख सकते हैं और अपने घर वालों को भी इसी तरीके से आप स्वस्थ रख सकते हैं। बहुत अच्छी मात्रा में ये मीठा भी होता है, इसका टेस्ट बहुत अच्छा है। शुगर के मरीज़ों को ये नहीं दे। अगर ऐसे मरीज़ हैं आपके आसपास या आपको किसी में से शुगर है किसी को, तो शुगर वाले लोग इसे बिल्कुल सेवन न करें, ना जूस पिएं और ना ही गन्ने का सेवन करें, ये आप ध्यान रखें। मुझे आशा है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इस वीडियो को आप ज़रूर फॉलो करेंगे और कई लोग इस वीडियो का इंतज़ार कर रहे हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। Free of cost scientific based जानकारी मैंने आप सभी को प्रोवाइड कराने की कोशिश की है और आशा है ये वीडियो आप सभी के लिए, ये जानकारी आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं हमें, आप ब्लॉग पर भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। नमस्कार, जय हिंद, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।